नमस्कार, मैं NIOS से Priya Verma, senior executive officer, आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम सभी जानेंगे ModernWorld के बारे में, सामंतवाद के पतन के प्रभाव के बारे में जानेंगे, पुनर्जागरण का अर्थ और इसकी विशेषताओं, सुधार और इसके प्रभाव के कारण की व्याख्या, विज्ञान के विकास का उल्लेख करना, इस काल की मुख्य वैज्ञानिक खोजों, कुछ मुख्य समुद्री यात्राओं की व्याख्या करेंगे। यूरोप और शेष विश्व में औद्योगिक क्रांति, अमेरिकी क्रांति और फ्रांसीसी क्रांति के कारणों और प्रभावों की व्याख्या करेंगे। जर्मनी और इटली में राष्ट्रीय एकीकरण के लिए संघर्ष पर चर्चा करेंगे। समाजवादी विचारों और रूसी क्रांति के विकास की जांच करेंगे। तेरहवीं से पंद्रहवीं सदी के बाद से यूरोप की सांस्कृतिक और बौद्धिक जीवन में कई गंभीर परिवर्तन आए। इन परिवर्तनों से आधुनिक काल में प्रवेश करने में मदद मिली। यह पुनर्जागरण था। इसने सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्रों में चिंतन और तर्क करने को बढ़ावा दिया तथा जीवन के हर पहलू को प्रभावित किया। अगर हम देखें तो अरब देशों में तर्क और वैज्ञानिक जांच की अवधि पहले ही शुरू हो चुकी थी। यूरोप में पुनर्जागरण के दौरान जो परिवर्तन हुए, उन्होंने संपूर्ण विश्व को प्रभावित किया। परिवर्तन सामंती प्रणाली के विघटन के साथ शुरू हुए। Impact of decline of feudalism. Feudalism as an institution flourished in Europe for many centuries, but with the rise of the middle class, it started to decline. मध्यकालीन युग के दौरान सबसे महत्वपूर्ण संस्थाओं में से एक था सामंतवाद। सामंतवाद एक संस्था के रूप में कई शताब्दियों तक फलता फूलता रहा, लेकिन जैसे ही मध्यम वर्ग का उदय होता है, उसके साथ ही इसका पतन शुरू हो जाता है। शक्तिशाली राज्यों के उदय तथा समाजवादी स्वामियों में आपस में युद्ध होने से इसका पतन हुआ। नए नगरों और शहरों के उदय होते ही तथा व्यापार के पुनरुद्धार में सामंतवाद का विघटन हुआ। ये नगर उत्पादन का केंद्र थे तथा इन पर निर्वाचित प्रतिनिधियों का नियंत्रण था। इन नगरों का वातावरण और नियंत्रण सामंती प्रतिबंधियों से मुक्त था, क्योंकि लोग कहीं भी आने जाने तथा कोई भी व्यवसाय करने के लिए स्वतंत्र थे। नगरों ने कारीगरों और किसानों को आकृष्ट किया, क्योंकि इन्होंने जीवन की बेहतर संभावना उपलब्ध कराई तथा सामंती शोषणों को से छुटकारा दिलवाया।
इन नगरों और शहरों ने कपास और गन्ना के रूप में कई फसलों के उत्पादक को प्रोत्साहित किया। कृषक को अपने उत्पाद का नकद भुगतान मिलता था। विनिर्मित वस्तुओं को बाजार में बेचा जाता था, जहां विनिमय का माध्यम पैसा था। स्वामियों ने अपने जागीरदारों से सेवाओं के बजाय पैसा लेना शुरू कर दिया था, क्योंकि विभिन्न उपभोग की वस्तुएं खरीदने के लिए उन्हें भी पैसे की आवश्यकता होती थी। इससे शक्तिशाली व्यापारी वर्ग का उदय हुआ। अब उन्हें समाज में बेहतर रुतबा रखने की लालसा होने लगी। उन्होंने सामंतों स्वामियों की स्थिति को कमजोर करने के लिए शक्तिशाली सम्राटों को समर्थन देना प्रारंभ कर दिया, जिससे सामंती संरचना कमजोर हो गई और इससे सामंती वर्ग का पतन हुआ। नए विचारों के आगमन से नई चेतना का सृजन हुआ। इसने पुनर्जागरण Renaissance नामक नए आंदोलन को जन्म दिया। अब हम पुनर्जागरण के बारे में पढ़ेंगे। आधुनिक काल के प्रारंभ से विश्वास युग एज ऑफ फेथ के अंत और तर्क युग एज ऑफ रीजन रीजन की शुरुआत हुई। यह नवजागरण और सुधार आंदोलनों का साक्षी है। इन आंदोलनों से लोगों के सांस्कृतिक, बौद्धिक, धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक जीवन में कई परिवर्तन आए। इस अवधि में शहरीकरण, परिवहन की तीव्र साधन और संचार, लोकतांत्रिक प्रणाली और समानता के आधार पर समान कानून को लक्षणित किया गया है। The literal meaning of Renaissance is rebirth. It started in July around 14th century AD. उस समय इटली छोटे शहर राज्यों में विभाजित था। उनमें से कई शहर राज्य प्राचीन रोमन इमारतों के भग्नावशेषों पर बनाए गए थे। इटालियन सिटीज़ की भौगोलिक स्थिति ने उन्हें महान व्यापार और बौद्धिक केंद्र बना दिया था। धन के साथ विश्व के चारों कोनों से व्यापारी कई महान विचार लाए। इटली में राजनीतिक और सामाजिक संगठन के नए रूप ने राजनैतिक स्वतंत्रता तथा अध्ययन के लिए उपयुक्त वातावरण बनाया। लोगों के पास अध्ययन करने और अन्य गतिविधियों के लिए पर्याप्त समय था। यह भी अत्यधिक आर्थिक विस्तार की अवधि थी। बुक कीपिंग, बिल का आदान प्रदान तथा सरकारी ऋण कई वाणिज्यिक और वित्तीय तकनीकों विकसित की गई। इसलिए इटली पुनर्जागरण का केंद्र बन गया। इस समय की प्रमुख घटनाओं में सम्मिलित थे शहरी जीवन के पुनरुत्थान, वाणिज्य के आधार पर निजी पूंजी बैंकिंग, राष्ट्र राज्यों के गठन, अन्वेषणों के लिए नए मार्गों और प्रदेशों और स्थानीय भाषा साहित्य के विकास जो प्रिंटिंग प्रेस द्वारा लोकप्रिय था।
यह नया व्यापारिक समाज कम हायरार्किकल और अधिक धर्मनिरपेक्ष उद्देश्यों के प्रति अधिक जागरूक था। यह पहले के ग्रामीण परंपरावादी समाज के अत्यधिक विपरीत था। विश्व आर्थिक प्रणाली प्रारंभ करने में साहसिक कार्यों एवं खोजकर्ताओं ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। व्यापार मार्गों की खोज के बाद अमेरिका, एशिया और अफ्रीका से कई नई वस्तुएँ लाई गई। इन वस्तुओं ने यूरोप वासियों के जीवन को समृद्ध बनाया और अधिक लाभ कमाने के लिए उत्पादन के नए तरीके विकसित करने के लिए उन्हें प्रेरित किया। परिणाम यह हुआ कि व्यापारियों, उद्यमियों और बैंकरों ने राजनीतिक जीवन ने सहयोग किया तथा अन्य देशों के साथ संबंधों में पूंजी ने महत्वपूर्ण स्थान मनुष्य नए विद्वानों की मुख्य चिंता का विषय बन गया। वह मनुष्य की सृजनात्मक क्षमता और इस संसार में खुशी और आनंद प्राप्त करने के उन्हें अधिकार में विश्वास रखते थे। यह मध्यकालीन चर्च के विश्वास के विपरीत था, जो सांसारिक सुखों का विरोधी था। मनुष्य के इस सम्मान ने कला, इतिहास, भाषा, साहित्य, नीति शास्त्र आदि में रुचि को बढ़ावा दिया। क्या आप जानते हैं कि इस समय विषयों की मानविकी ह्यूमैनिटीज के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया? मानवतावाद की भावना को कला और साहित्य के क्षेत्र में भी अभिव्यक्ति मिली। पुनर्जागरण कलाकारों की सबसे बड़ी उपलब्धियाँ चित्रकला का क्षेत्र में था। चित्रकारों ने शरीर और यह अलग कला थी। लोगों ने खुद को मध्यकालीन मध्यकालीन धार्मिक प्रतिबंधों से मुक्त कराना शुरू कर दिया। राष्ट्रीय पहचान और अधिक मजबूत हुई और आधुनिक यूरोपीय भाषाओं इतालवी, स्पेनिश, फ्रेंच, जर्मन, अंग्रेजी आदि को साहित्य की भाषा के रूप में परिलक्षित किया गया। अब लेखक लैटिन के बजाय स्थानीय भाषाओं में कविता, नाटक, गद्य आदि का उपयोग करने लगे। लेखकों के कार्य देशी भाषा के उपयोग और प्रिंटिंग प्रेस के प्रारंभ होने के कारण लोगों की एक बड़ी संख्या के लिए सुलभ हुए। बाइबल मुद्रित किया गया था और लोगों को बड़ी संख्या द्वारा पढ़ा गया। पुनर्जागरण के उत्तरार्ध में यूरोप के इतिहास में दो विकास हुए। पहला प्रोटेस्टेंट सुधार था जो ईसाई धर्म में विभाजन का परिणाम। दूसरा रोमन कैथोलिक चर्च के भीतर से संबंधित सुधार था। आमतौर पर कैथोलिक सुधार या काउंटर सुधार के रूप में जाना जाता है। सुधार सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक आंदोलन का एक हिस्सा था जिसे आधुनिक विश्व की का उत्पत्ति हुई। Reformation.
मध्यकालीन कैथोलिक चर्च के आगमन को अंधविश्वास, भ्रष्टाचार और धन के लालच से जुड़ा माना गया। अंधविश्वासी किसानों को चर्च द्वारा आश्वस्त किया गया कि सच्चा कोर्स उसके पास है। लोग सच्चे कोर्स के रूप में लकड़ी के एक टुकड़े को देखने के लिए शुल्क का भुगतान करने लगे थे, क्योंकि यह माना जाता था कि पवित्र अवशेष में स्वस्थ करने की शक्ति थी। अंधविश्वास पर अधिक जोर देता था ताकि वह श्रद्धालुओं से अधिक पैसे ऐंठ सके। यह सब पुनर्जागरण के आने साथ बदल रहा था। पुनर्जागरण की नई भावना में कुछ भी स्वीकार नहीं किया जा सकता था। क्या आपको पता है कि 1517 ईस्वी में मार्टिन लूथर नामक एक जर्मन पुजारी ने पहले रोमन कैथोलिक चर्च के अधिकारियों को चुनौती दी? उसके अनुसार बाइबल धार्मिक अधिकार का एकमात्र स्रोत था। उनका मानना था कि चर्च पर अंधविश्वास करने की बजाय यीशु मसीह में विश्वास के माध्यम से मोक्ष प्राप्त किया जा सकता है। उसने चर्च की कुछ प्रथाओं का विरोध किया, जैसे कि सबसे ऊंची बोली लगाने वाले को चर्च के पदों का तथा पोप स्वीकृत पत्रों का बेचा जाना। लूथर को जर्मनी के राजकुमारों का संरक्षण प्राप्त था, क्योंकि उसमें चर्च की संपत्ति जब्त कराने की इच्छा थी। परंतु उसके चर्च के विरुद्ध लेख लिखने से मना करने पर 3 जनवरी 1521 को पोप लियो दसवें ने उसे धर्म से बाहर कर दिया। लूथर के विचारों ने पश्चिम में प्रोटेस्टेंट धर्म सुधार की शुरुआत की और ईसाई जगत को दो भागों में बांट दिया, प्रोटेस्टेंट और रोमन कैथोलिक। उसके अनुसार ईसाइयों की मुक्ति ईसा मसीह के बताए रास्ते पर चलने से मिलती, ना कि पोप स्वीकृत पत्र खरीदने से। हालांकि इंग्लैंड में धर्म सुधार आंदोलन लूथर के विचारों से प्रभावित था, परंतु यह वहां के राजा हेनरी आठवें के अपनी पत्नी कैथरीन को तलाक देने के प्रयासों से शुरू हुआ। राजा के प्रधानमंत्री थॉमस कॉर्नवेल ने संसद में दो कानून पारित करने में मदद की। ये थे अपीलों को रोकने का अधिनियम तथा संप्रभुता का कानून। इस कानून ने राजा को चर्च की शाही अध्यक्षता प्रदान कर दी। राजा को एक साधारण महिला अन बोलीन से विवाह करने की अनुमति मिल गई। कैथोलिक चर्च में एक धर्म सुधार आंदोलन अपने से शुरू हुआ, जिसे प्रतिधर्म सुधार कहा जाता है।
इसका उद्देश्य भ्रष्टाचार को कम करने और कैथोलिक चर्च को सुधारना और सुदृढ़ करना था। इसकी शुरुआत स्पेन में हुई, जहां इग्नेशियस लॉयल ने यीशु का समाज की स्थापना की, जिसने पवित्रता, मिशनरी कार्य, दूसरों की मदद और ईश्वर की सेवा पर बल दिया। जो आंदोलन मार्टिन लूथर ने आरंभ किया, वह इंग्लैंड के राजा हेनरी आठवें, हुल्डरिक ज़्विंगली और जॉन क्विलिन के प्रयासों से पूरे यूरोप में फैल गया। डेवलपमेंट ऑफ science. पुनर्जागरण के दौरान विज्ञान के क्षेत्र में असाधारण उपलब्धियां की गई थी। हमने जाना कि पुनर्जागरण के विचारकों ने अंधविश्वास के कारणों पर अधिक जोर दिया और समझा कि ज्ञान अवलोकन और प्रयोग के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। उन्होंने परंपराओं और मान्यताओं तथा अंधविश्वास को अस्वीकार कर दिया। इससे वैज्ञानिक जांच की शुरुआत हुई, जिसे लोग भुला चुके थे। पुनर्जागरण से विज्ञान के क्षेत्र में क्रांति आ गई। लियोनार्डो दा विंसी जैसे कलाकारों ने शरीर रचना विज्ञान और प्रकृति को विज्ञान और कला के एक अनूठे मिश्रण के रूप में प्रस्तुत किया। माइकल सेरवॉट्स, एक स्पेनिश चिकित्सक, ने रक्त के परिसंचरण की खोज की। विलियम हार्वे, एक अंग्रेज, ने हृदय द्वारा रक्त को शुद्ध करने और नसों के माध्यम से इसके परिसंचरण को समझाया। पुनर्जागरण ने वैज्ञानिकों द्वारा किए प्रयासे, प्रयासों, अवलोकन और प्रयोगों के लिए मार्ग प्रशस्त किया। विज्ञान में पुनर्जागरण की सबसे उल्लेखनीय उपलब्धियां खगोल विज्ञान के क्षेत्र में हुई। क्या आपने कॉपरनिकस, केपलर और गैलीलियो के बारे में सुना है? वह महान खगोल शास्त्री थे जिन्होंने सिद्ध किया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर काटती है। पुनर्जागरण से पहले यह माना जाता था कि सूर्य पृथ्वी के चारों ओर घूमता है। उन्होंने यह तर्क दिया कि सूर्य और ग्रहों के बीच एक कक्षीय गति में चुंबकीय आकर्षण है। आइजैक न्यूटन ने सार्वभौमिक गुरुत्व यूनिवर्सल ग्रेविटेशन का सिद्धांत दिया। अपने द्वारा बनाई दूरबीन से गैलीलियो ने बृहस्पति के चंद्रमाओं की खोज की, शनि के छल्ले और सूर्य को देखा। उसने कॉपरनिकस की खोजों की पुष्टि की। पुनर्जागरण ने अन्य क्षेत्रों और अन्य लोगों के बारे में एक जिज्ञासा का विकास किया। अब हम पता करेंगे कि ये कैसे हुआ।
Discovery of new lands. The spirit of inquiry encouraged many adventurers to discover new lands. God, glory, and gold was the main motive behind these discoveries. नए व्यापार मार्गों की खोज ने दुनिया के इतिहास को बदल दिया, लेकिन सोना या आर्थिक ज़रूरत का उद्देश्य सबसे महत्वपूर्ण था। भौगोलिक खोजों से पहले यूरोपीय पूर्व से मसाले, कपास, जवाहरात, रेशम आदि वस्तुएँ मंगाते थे, जिसकी आपूर्ति के लिए उन्हें अरबी और इस्लामी प्रदेशों के बीच यात्रा करनी पड़ती थी। और यह सुविधाजनक नहीं था, यह अनिश्चितताओं से भरा था। पूर्व एशिया के लिए एक सीधे समुद्री मार्ग की खोज हुई और इसमें व्यापार की क्षमता थी। खोजकर्ताओं का एक और मकसद था, जो था नए क्षेत्रों के लोगों को ईसाई धर्म में परिवर्तित करना। यह उनके लिए भगवान की सेवा का एक मौका बन गया। इसके अलावा साहसी लोगों ने नई भूमि की खोज के द्वारा प्रसिद्धि मिली। कुछ तो वास्तव में बहुत प्रसिद्ध हो गए। आपके वास्को द गामा द्वारा भारत की ओर कोलंबस द्वारा अमेरिका की खोज के बारे में सुना है। क्या आप जानते हैं फर्डिनेंड मैगलन पहला अन्वेषक था जिसने दुनिया के चारों ओर चक्कर लगाने के अभियान का नेतृत्व किया। डियाज एक और प्रसिद्ध अन्वेषक था। सबसे प्रसिद्ध पुर्तगाली राजा था जो यात्रा को प्रायोजित करता था, वह था राजा हेनरी, जो हेनरी नेविगेटर के रूप में भी जाना जाता है। इन खोजों के लिए तकनीकी आधार, कंपास, वैद्य यंत्रिका, खगोलीय सारणी और नक्शे बनाने के कला के आविष्कार से हुआ। इन यात्राओं से विश्व में विभिन्न भागों में जैसे अफ्रीका, अमेरिका और एशिया में व्यापारिक चौकी बनाने और अपने औपनिवेशिक साम्राज्य की स्थापना के लिए मार्ग प्रशस्त हुआ। अब वाणिज्यिक रुचि अटलांटिक महासागर में भूमध्य सागर से स्थानांतरित हो गई। कई नई वस्तुएँ जैसे तंबाकू, गुड़, आलू आदि व्यापार में शामिल की गई। इसने अमानवीय दास व्यापार की शुरुआत की। गुलाम अफ्रीका से पकड़कर अटलांटिक महासागर को के पार और उत्तरी अमेरिका में वृक्षारोपण के काम करने के लिए बेचे जाते थे। इन व्यापार पद्धतियों और नई समुद्री भाषा की खोज में यूरोपीय व्यापारियों का विशाल धन जमा करने के लिए और नई मशीनों के विकास में निवेश के लिए मदद की। यह औद्योगिक क्रांति थी जिसने उन्हें और अधिक शक्तिशाली और अमीर बना दिया। Industrial Revolution. The Industrial Revolution began in England from about 1750 AD.
This was possible because English merchants had accumulated huge wealth through overseas trade and her colonies secured the supply of raw materials. उपनिवेश तैयार माल के लिए संभावित बाजार के रूप में देखे जाते थे। इसके अलावा इंग्लैंड में कोयला और लोहा उद्योगों को चलाने के लिए आवश्यक संसाधनों की विशाल राशि थी। इस प्रकार पूंजीपतियों के लिए नई मशीनों के विकास में निवेश करने और अधिक लाभ कमाने के उद्देश्य से उत्पादन को गति मिली। अब मशीनों ने मनुष्य और पशुओं को उत्पादन के कार्य से हटा दिया। नई मशीनरी से उत्पादन में सुधार हुआ, पर इससे समाज को दो भागों में बांट दिया, पूंजीवादी या पूंजीपति वर्ग और मजदूर वर्ग। एज ऑफ रेवोल्यूशंस। क्रांतियाँ अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, इटली और रूस में हुई। ब्रिटेन में गौरवपूर्ण क्रांति के साथ एक प्रमुख बदलाव आया। संयुक्त राज्य अमेरिका, अमेरिकी युद्ध और रूस मजदूरों के आंदोलन से एक समाजवादी सरकार की स्थापना के रूप में उभरा। इन कई राज्यों ने प्रबुद्ध विचारों को प्रोत्साहित किया, आज़ादी और राष्ट्रवाद की भावना पैदा की। अब हम इन क्रांतियों के बारे में पढ़ेंगे। द ग्लोरियस रेवोल्यूशन 1688 की गौरवपूर्ण क्रांति इंग्लैंड में हुई और अन्य दुनिया के लिए प्रेरणा का एक स्रोत बन गई। इसी गौरवपूर्ण क्रांति कहा जाता है क्योंकि बिना खून बहाए इसे सफलता प्राप्त हुई थी। स्टुअर्ट राजा जेम्स द्वितीय ने अपने देशवासियों का लोकप्रिय समर्थन खो दिया था। यह उसके अपने लोगों के प्रति कठोर रवैया के कारण हुआ था। एक महँगी स्थायी सेना का निर्माण और सरकार में रोमन कैथोलिक लोगों के रोजगार में वृद्धि, सेना और विश्वविद्यालयों ने लोगों को गुस्सा दिलाया। नाराज सांसद राजा जेम्स द्वितीय को सिंहासन से हटाना चाहते थे और उसको बेटी मेरी द्वितीय की सिंहासन पर बिठाना चाहते थे। आशा है आपको ये सब पॉइंटर्स अच्छे से समझ आए होंगे।